नमस्कार दोस्तूं मैं अस्ट लॉजर सचिन आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ अभिदंदन करता हूँ आपकी अपने चैनल एस्ट्रिनवाइड पर कैसे हैं आप सब उमीद करता हूँ बहुत अच्छे होंगे, सुखी होंगे, जीवन में उत्तम सुखों को प्राप कर रहे होंगे मैं हाजिर हूँ सिंग राशी, 2 फरवरी 2019, क्या कहते हैं आज आपके सितारी, क्या कुछ शुब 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 है आज आपके जीवन में हम आपको बताएंगे सबसे पहले जानेंगे आज का पंचान सूर्य उद्य होगा 7 बच के 13 मिनट पर सूर्यास्त होगा 5 बच के 57 मिनट पर तिथी होगी क्रिश्न प्रक्ष त्रियोदरशी नचत्र होगा पूर्वा शाढ़ा योग है वरज वार है शनीवार अब जीत महुरत 12 बच के 13 मिनट से 12 बच के 56 मिनट तक अमरित काल मुरत होगा 6 बच के 34 पी म से यानि शाम से 8 बच के 21 मिनट तक राहु काल का समय रहेगा सुबह 9 बच के 24 मिनट से 11 बच के 14 मिनट तक और आज के वृत और तयवार हैं प्रदोष वृत, शनी तरियोदर्शी और मार्षिक शिवरात्री अब आरंब करते हैं आज की भविश्वानी, आज का राशिफन यह जानकारी चंद्रमा के अधार पर है आपको यदि आपकी चंद्र राशिक गया नहीं है मांसिक पीड़ा, सरदर्थ बैचेनी आलस होगा आज आपकी यात्राएं अधिक होगी लेकिन कुछ व्यर्थ की होगी कुछ पे थोड़ी बहुत सफलता मिलेगी जदी आप सिंग राशी की महिला है और गर्बधारन किया हुआ है तो अपनी सेहत का विशेष ध्यान रखें आज आप बिना सोचे समझे मन मौचियों की तरीके से काम करेंगे छात्रों की शिक्षा में परिशानी आएगी आज आप आलसी होंगे शरीर कमजोर होगा वैवार में आप अच्छे नहीं होंगे आपकी कमाई गई धन संपत्ती गलत रास्ते पर खर्च हो सकती है आपकी गलत नीथियां वा गलत नीड़ने आपको नौकरी वैपार में खानी पहुचा सकते हैं आपका कद नीचे जा सकता है आज के दिन आपके मन में आशान्ती होगी शांती भंग होगी और आप कटू वचनों से अपनी कुछ ऐसी हरकतों से घर परिवार या समाज में कुछ लोगों की शांती भंग भी कर देंगे कटू वचन मुझसे दिका लेंगे और अपने आज पास के लोगों का दिल दुखाएंगे आज आप किसी को भी अप्शब्द बोलने से जगड़ा करने में बिल्कुल भी देर नहीं लगाएंगे और इसका खामियाजा भी आपको भुगतना पड़ेगा तो सावधान रहें नौकरी छूटने का भाय होगा, प्रेम संबंद खराब होगे, जीवन साती से आपको परिशानी होगी, बाद विवाद होगा पारिवारिक विवाद या परिवार में अशान्ती होगी माता जी पिता जी से रिष्टे बिगड़ेंगे धन की हानी होगी पैत्रिक संपत्ती के लिए संघश करना पड़ेगा विदेश शात्रा के मार्व में ठगे जाने की संभावना है वहां दुर्वटना का भय है बड़ी ही साथानी के साथ दिन बताएं शुप समय का इंतजार करें तब ही बड़े फैसले लें, निवेश करें, धन की बचत करें अपनी योजनाओं को गुप्त रखें आज का उपाय है किसी शिवाले में जाकर शिव जी को जल जढ़ाएं संभव हो तो गन्नी के रश से शिव जी का जलावी शेक करें और विश्दोश के प्रभाव को समाप्त करें या कम करें तो सिंगराशी वाले आज के दिन सावधानी पूर्व बिताएं ताकि आगे आने वाला दिन बढ़िया रहे चानकारी अच्छी लगे तो और मित्रों तक पहुंचाईएगा हरियो नमस्कार